एलो गाईज, वेलकूम तो मैं चेनल, तो आज मैं ये मेटल के डिफरेंशल गियर का रेव्यू करने वाला हूँ, जो मैंने बेंग गूड से पर्चेस किया हुआ है, तो बेंग गूड एक में पहले इंडिया में शीपिंग करने के लिए ओपन हुआ था, और तब मैंने ओड कर दिया था, और मेरे ओडर प्लेस करने के 25 दिन बाद मुझे शिप्मेंट मिल गया था, जैसे कि आप देख रहे है, ये मेटल का डिफरेंशल गियर जिंक एलोई से बना हुआ है, और इस प्रोड़क की फिनिशिंग बहुत अच्छी है, पर इसका जो बाहर का शाइनी पा और दोस्तों इसके shaft connector के bearings package में included है, don't worry, तो चलो मैं अब आपको इसके अंदर के gears दिखा ही देता हूँ, आप देख सकते हैं, अंदर का जो gear है, वो भी मेटल का बना हुआ है, और जिससे आप देख सकते हैं, इसके सारे planetary gears मेटल के बने हुआ है, जिंक एलोई से बने हुआ और अगर मैं सच बता हूँ, तो यह सारे gears एकदम मखण की तरह smooth work कर रहे है, और इसका जो gear का box है, वो पूरा metal का बना हुआ है, और यह gear का box जो है, वो total 4 screw की मदद से main gear के साथ attach हो सकता है, तो दोस्तों, इस metal differential gear में बार की side और अंदर की side quality पूरी-पूरी maintenance की गई है, और मेरे opinion में यह एक value for money product है, और इस metal differential gear को आप अपनी RC car और off-road buggy में यूज़ कर ही सकते हैं, और साथ साथ truck, bus और tractor जैसे heavy duty project में भी यूज़ कर सकते हैं, तो अब बात कर लेते हैं इसकी cost की, और यह वाला differential gear मुझे 1200 रूपे में पढ़ा है, इसमें 900 रूपिया इसका price था, और मैंने 300 रूपिय चाइना to इंडिया shipment charges दिये हैं, तो दोस्तों मेरे हिसाब से यह वाला differential gear मेरे लिए price के मामले में, quality के मामले में और strength के मामले में एकदम best है, क्योंकि मैं इसको मेरे heavy duty truck में लगाने वाला हूँ, truck का वजन ही 3-4 kg होगा, तो guys subscribe कर दिजिए और bell icon को press कर अवाला हूँ